प्रदेश सरकार शिक्षा में सुधाल लाने के लाख दावे कर रही है तो दूसरी तरफ प्रदेश के जिले चर्खी दादरी से ऐसी तस्वीरे सामने आई हैं जिसने सरकार की शिक्षा नीती को सवालों के घेरे में लाकर खड़ा कर दिया है आखर ऐसा क्या हुआ एरपूर दिखिए ग्रामिडों का कहना है कि स्कूल की विल्डी बहुत पुरानी हो चुकी है वही स्कूल के ध्यापकों ने बताया कि स्कूल में सबी सुविदाव का अभाव है स्कूल में सफाई कर्मचारी नहीं होने से सफाई विवस्ता भी चर्मराई हुई है स्कूल में सोचाले और फाने की विवस्ता भी नहीं है जिस वज़े से बच्चों को बहुत परिशानियों का सामना करना पड़ता है यहाँ पर जो स्कूल है वो बुरी तरह जंचर हो चुका है बच्चों के लिए बैठने के खेलने के लिए कोई बी अक्टिविटी करने के लिए हमारे पास कोई जग है नहीं है बच्चे बात्रूम के लिए बाहर जाते हैं और वहाँ पर भी बहुत के कीडे काटों का बहर रहता है जिस से बच्च और बच्चों के उपर बिल्डिंग पढ़ने का बहर है और नहीं हम बच्चों को ढंग से बठा पा रहे हैं और नहीं इनको ढंग से खाना दे पा रहे हैं और शकूल के बाहर बोट्विंदगी हैं हम लिख के दे चुके हैं आँ बढ़र बात्र जर्जे उपर से भई पसरह कार कीटी वहां के चेक करके जा चुकी है लेकिन हमारा बरलब जो फरसाम ने पूरा कर लिया, फोटो भी दे दिये भाई, लिक्के भी दे दिया, बार-बार चेकी भी हो रही है, बिए सरकार के उपर अब है, कभी इसको चड़वाए, कभी इनको भाई बनवाए, कभी क्या करें वही अधिकारियों ने बताया कि स्कूल गवन को कंडम गोशित किया गया है, और जल्द ही स्कूल की बेंटिंग को तोड़ कर नया गवन बनाये जाएगा वही जल्द ही स्कूल कारवाई हो चुकी है, बहुत जल्द इसका समाधाल कर दिया जाएगा भी डेमोलिशन और के लिए कमेटि कठीकी जानी है, वह वी विदिन वीक हम उसको कर देगे इक कंडम गोशित होने के बाद में उसको तार के दवारार उसको सेप्रेट कर दिया जाता है ताकि कोई और बच्चा उसको कोई अनौनी ना हो जोए तो वहीं जिला सक्षा अधिकारी जय प्रकास सब्रोवार ने बताया कि भवन के निर्मार को लेकर प्रस्ताव सक्षा विभाब के पास भीज़ा जा चुका है और जल्द से जल्द स्कूल में सवी सो वदाएं उपलब्द करवाई जाएंगी कि अधिस स्कूल को विजट किया है तो यहाँ यह स्कूल की बिल्दिंग अंसेफ की करी गए दोबारा अब इस बिल्दिंग को तुड़वाने के लिए के लिए कि में डिसाइड होगा कि इसकी कभ बोली लगाई जाएगी तो उसमें अम अखवार में निकड़वाएंगे उसके बाद ही इसके बोली दाता आएंगे और उस बिल्डिंग को तोड़ने की प्रिक की जाएगी तो जल्दी जल्दी हम इस बिल्डिंग को तुड़वाने कोशिश करें के लिए अमने अभी पिछे डिमांड बेजी हुई है यहां पानी की टंकी की और टोइलेट की एक टोइलेट अंदर बनाया हुआ है वैसे बच्चों के अमर्जेंसी के लिए दो टोइलेट इतर बने हुए हैं लेकिन अभी सब से पहले प्रोसेस अमारे बिल्डिंग लेगा इसमें हमें पानी टंकी बनवाएंगे टोइलेटी बनवाएंगे बच्चों की लिए जो कमिया है वो सारी पूरी अधिकारियों का कहना है कि उन्हें शिकायत मिर चुकी है कि वे इस पर जल्द से जल्द कारवाई करेंगे लेकिन अब देखना यह होगा कि प्रिश में फिला लेता है चोटी से ब्रेक के बाद फॉरा नोटेंगे आप देखते रहिए हर खबार